जब आप पूजा करते हैं तो एक समय ऐसा आता है जब शक्तियाँ आपके आंखों पर बैठ जाती हैं। अब शक्तियों को आंखों में बैठाना क्या होता है और शक्तियाँ आंखों में कैसे बैठ जाती हैं और किस तरीके से शक्तियाँ उस टाइम काम करती हैं, वीडियो पूरा सुनना बहुत ही अच्छी जानकारी देने जा रही हूँ, क्योंकि ये मेरा स्वयं का अनुभव है। साथ ही साथ इस चैनल पर जो बातें बताई जाती हैं वो मेरा स्वयं का अनुभव होता है, साथ ही साथ ये मेरे गुरु जी का भी अनुभव होता है, या फिर वो हमारे सब्सक्राइबर भाई बहनों का अनुभव होता है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। और ये सब बस और बस इसीलिए होता है ताकि आप भक्ति मार्ग में आगे बढ़ सकें, भगवान से जुड़ सकें, सदकर्म कर सकें, साथ ही साथ अच्छे फल आपको प्राप्त हों, साथ ही इस देश का हर हिंदू जागृत हो सके और हिंदुत्व की भावना अपने मन में अच्छे से बैठा के भगवान की राह पर आगे चल सके। तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दर्शकों देखिए होता क्या है, सबसे पहले अगर आप भगवान की पूजा करते हैं, आप आँख बंद कर लेते हैं। आँख बंद करके आप मंत्र जाप करते हैं, चालीसा जाप करते हैं, उसका पाठ करते हैं। आप आँख बंद करते हैं तो भगवान की छवि या फिर कोई मूर्ति आपकी आँखों के सामने होती है, बंद आँखों के सामने होती है और आप ध्यान लगाते हैं, किंतु आपको थोड़ा समय लगता है ध्यान लगाने में। तो दर्शकों आप अगर ऐसे करते हैं तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, किंतु अब मैं अपना अनुभव आपसे बताना चाहती हूँ। आप जब भी कोई भी मंत्र जाप करें, किसी भी भगवान की पूजा अर्चना करें, तो आपकी जो इष्ट हैं, अर्थात जिनकी आप पूजा कर रहे हैं, जिनको आप दिल से मानते हैं, जिनके अंदर आपकी श्रद्धा है, आपको उनकी जो तस्वीर है उसकी आंखों से आंखें मिला करके मंत्र का जप करना है। जी हाँ, आप अगर उनकी आंखों से आंखें मिला करके मंत्र का जप करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही जल्दी फलदायी होगा। आपकी जितनी भी इच्छाएं हैं, मनोकामनाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, वो जल्द ही पूरी होंगी। आप जो भी मंत्र जाप करोगे वो बहुत ही जल्दी सिद्ध होगा। आपके मंत्रों का आपको फ़ायदा बहुत ही जल्दी मिलने लगेगा। तो दर्शकों इस जो प्रक्रिया है इसको करने में हो सकता है कि आपका मन थोड़ा विचलित हो, क्योंकि आप अभी शुरू शुरू में करेंगे, देवता की देवी की आंखों में देखेंगे तो आपका मन विचलित हो सकता है। अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा तो आपको क्या करना है, आपको दीपक की लौ को देखना है। आप दीपक की लौ को अगर देखेंगे तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा, बहुत ही जल्दी उससे भी आपको परिणाम मिलेंगे। दीपक की लौ को अगर आप देखते हुए ध्यान लगाते हैं तो आपके अंदर की सारी नकारात्मकताएं मिट जाएंगी। साथ ही साथ आपका जो शरीर आपको भारी लग रहा है, मन आपको भारी लग रहा है, वो सब हल्का हो जाएगा, सब अच्छा हो जाएगा।
दीपक की जो लौ होती है ना, वो आपके अंदर से जितनी भी नकारात्मकता है, सारी जो बुरी नज़र है उसे जला देती है, उसे भस्म कर देती है। दर्शकों, ये सब आप जानते हैं कि हिंदू धर्म में, हिंदू शास्त्र में, सनातन धर्म में ये बात है कि हम मूर्ति की पूजा करते हैं, विग्रह की पूजा करते हैं। वो किस लिए करते हैं? क्योंकि हम मूर्ति में भगवान को साक्षात अपने सामने पाते हैं, साक्षात भगवान को अपने आगे पाते हैं। और जब हम इस तरीके से करते हैं पूजा तो भगवान से और हमारा कनेक्शन जो है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाता है। और तभी हम जो मन से मांगते हैं, जो मन में हमारे दुख, दर्द, तकलीफ़ होती है, भगवान उसे सुनते हैं और उसको नष्ट कर देते हैं। दर्शकों, वो दर्शकों बस और बस इसीलिए होता है क्योंकि नकारात्मक जो ऊर्जा होती है वो आपकी आंखों से ही बाहर आती है। आप जब उस दीपक की लौ को या भगवान के विग्रह को आंखों से देखते हैं तो वो जो ऊर्जा होती है वो आपके अंदर की सारी नकारात्मकताओं को खींच के बाहर निकाल देती है और आपको अच्छा लगने लगता है। साथ ही साथ एक और उपाय है कि आप जब भी कोई मंत्र का जप करते हैं तो पांच माला जप करें। और आपको करना क्या है, आप एक माला जप करें और अपने बगल में एक ग्लास में एक लोटे में पानी रखे रहें। एक माला जप करने के बाद आपको तीन फूंक पानी में मारनी है। इसी तरह दूसरे माला का जप करें, तीन फूंक पानी में मारें। पांच माला जप करने के बाद आप पंद्रह फूंक पानी में मार के उस पानी को ग्रहण कर लें। बस ऐसा करने मात्र से आपके अंदर की सारी नकारात्मकता, निगेटिव एनर्जी ख़त्म हो जाएगी और जितनी भी दुनिया की सकारात्मक ऊर्जा है, पॉजिटिव एनर्जी है, वो आपके अंदर आ जाएगी, आपके सारे काम बढ़ने लगेंगे। तो दर्शकों, अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और मैं भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना करती हूँ कि आपकी झोलियाँ सदैव ही खुशियों से भरी रहें, आपके ऊपर भगवान की कृपा बरसती रहे। साथ ही साथ गीता में कहा गया है कि ज्ञान को बांटने से ज्ञान बढ़ता है, तो इस वीडियो को जितने लोगों से आप शेयर कर सकें उसे प्लीज़ शेयर करें। ऐसा करने से आपको पुण्य की अवश्य प्राप्ति होगी। मिलते हैं आपसे अगले ही वीडियो में।